IPL 2022 में आरसीबी और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेले गए रोमांचक मुकाबले में विकेटकीपर बल्लेबाज Dinesh Karthik और ग्लेन मैक्सवेल की आक्रामक पारियों के दम पर आरसीबी ने दिल्ली कैपिटल्स को हरा दिया है। आपको बता दें कि अब तक खेले कुल छह मैचों में चार जीत के साथ आरसीबी की टीम पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर पहुँच चुकी है, जबकि दूसरी तरफ़ दिल्ली कैपिटल्स की टीम अब तक खेले कुल पाँच मैचों में तीन जीत के साथ पॉइंट्स टेबल में आठवें नंबर पर है। हालाँकि पहले बल्लेबाजी करने उतरी आरसीबी के तीन दिग्गज बल्लेबाजों के जल्दी आउट होने के बाद एक समय आरसीबी की जीत मुश्किल लग रही थी। आपको बता दें कि आरसीबी की तरफ़ से बतौर सलामी बल्लेबाज आए अनुज रावत बिना खाता खोले ही शून्य रन पर आउट हुए, जबकि कप्तान फाफ डुप्लेसिस आठ रन के निजी स्कोर पर खलील अहमद की गेंद पर अक्षर पटेल को कैच थमा बैठे। दोनों सलामी बल्लेबाजों के सस्ते में आउट होने के बाद आरसीबी के पूर्व कप्तान विराट कोहली से बड़ी पारी की उम्मीद थी, लेकिन दुर्भाग्यवश विराट रन आउट हो गए। कुल 40 रन के स्कोर तक फाफ डुप्लेसिस, अनुज रावत और विराट कोहली जैसे तीन दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद खुद दिल्ली कैपिटल्स के कप्तान ऋषभ पंत भी अपनी टीम की जीत लगभग तय मान चुके थे, लेकिन इसके बाद मैदान पर आया ग्लेन मैक्सवेल और Dinesh Karthik का तूफान। शुरुआती तीन दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद खुद आरसीबी के फैंस भी अपनी टीम की हार मान चुके थे, लेकिन इसके बाद ग्लेन मैक्सवेल और Dinesh Karthik दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाजों पर टूट पड़े। अब तक दिल्ली कैपिटल्स की तरफ़ से शानदार गेंदबाजी करने वाले चाइना मैन गेंदबाज कुलदीप यादव भी मैक्सवेल और Dinesh Karthik के सामने थर-थर कांपने लगे। लगभग हार चुके इस मैच में आरसीबी की शानदार जीत के बाद क्रिकेट विशेषज्ञ भी मान रहे हैं कि अब इस बार ग्लेन मैक्सवेल और Dinesh Karthik की जोड़ी आरसीबी को चैंपियन बना सकती है।